जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, ज़रूर बताइएगा। होली अपने आप में एक खुशहाली का त्यौहार है। रंगों को देखकर चेहरे पे बहुत अलग सी खुशी आ जाती है और यही खुशी हमेशा पूरे साल भर हमारे जीवन में यूं ही बरकरार रहे, इसके लिए हमें छोटे-छोटे उपाय ज़रूर कर लेने चाहिए। महत्वपूर्ण पर्वों को हमें अपने जीवन में विशेष रूप से कार्य करके ज़रूर सिद्ध कर लेना चाहिए, जिससे जीवन के अंदर आने वाले भविष्य में हमें किसी भी तरह की नकारात्मकता को फेस ही ना करना पड़े। हम वो कार्य ही क्यों करें जिससे हमारे जीवन में कभी भी कोई तकलीफ, दुख, बाधा हमारे इर्द गिर्द आए। तो चलिए आज मैं आपको कुछ ऐसा ही एक उपाय बता देती हूँ जिससे आपके घर में, आपके घर के अंदर रहने वाले हमेशा सुरक्षित घेरे में रहें और उनके जीवन में कभी भी किसी तरह की बाधा उन्हें टच ना कर पाए। तो चलिए बताऊं आपको, लेकिन इससे पहले ये बता दूं कि मैं कौन हूं। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूं, वास्तुशास्त्री हूं, चेहरा भी पढ़ती हूं, आवाज़ भी पढ़ती हूं और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूं। चूंकि आपकी सारथी हूं इसीलिए जीवन का सार देने चली आती हूं। जिस दिन होली खेली जाती है उस दिन हम अपने घर के अंदर एक क्रिया भी करते हैं, अपने घर का शुद्धिकरण करते हैं। ये शुद्धिकरण किस तरह से किया जाता है ये मैं आपको बता देती हूँ। घर के मुख्य द्वार पर आपको रंगोली बनानी है रंगों से। इस दिन रंगों का बहुत महत्व होता है ना, और उन्हीं रंगों को देखकर सकारात्मक ऊर्जाएं जो होती हैं वो आपके करीब आती हैं, आपके पास आती हैं और आपको आशीर्वाद देकर जाती हैं। तो अपने घर के मंदिर में या अपने घर के प्रवेश द्वार पर आज के दिन रंगोली ज़रूर बनाइएगा। उसके बाद गाय का उपला ले लीजिए, यानी कि गाय का कंडा। कुछ लोग मुझे कहते हैं गाय का कंडा इजीली अवेलेबल नहीं हो पाता। कौन सी दुनिया में रह रहे हैं साहब, अमेज़ॉन पर सब कुछ अवेलेबल है, मंगाइए तो सही, देखिए तो सही, सब कुछ आता है। तो आपको गाय का एक उपला ले लेना है, उसे आपको पहले गैस पर अच्छे से जला लेना है और उसके ऊपर आपको थोड़ा सा कपूर डाल देना है, थोड़ा सा गाय का शुद्ध घी डाल देना है और आपको ले लेना है एक भोजपत्र। उस भोजपत्र को आप पहले ही थोड़ा सा छींटा देकर शुद्ध कर लेंगे, जल से या गंगा जल से।
उसके ऊपर आप सात बिंदी लगा देंगे हल्दी की और उसके बाद जब ये कंडा जलेगा तो इसके ऊपर आप वो भोजपत्र रख देंगे। उस धूरी को आपको अपने पूरे घर के अंदर घुमा देना है, हर कमरे के अंदर, हर जगह से आपको घुमा देना है। ये एक सुरक्षा घेरा होगा जो आपके घर के अंदर उस पॉजिटिविटी को बना कर रखेगा। जहां भी आपने रंगोली बनाई होगी, चाहे वो आपका मंदिर होगा या आपका प्रवेश द्वार होगा, जहां आपको सहूलियत लगे वहां कर लीजिएगा ये कार्य। वहीं ले जाकर इस कंडे को रख दीजिए और वहां पर इसे जलने दीजिए। जब शाम के टाइम पर ये पूरा अपने तरीके से जल जाएगा और उसी रंगों में घुल जाएगा तो ये सारी सामग्री को इकट्ठा कर लीजिएगा। इन सबको इकट्ठा करके आप इसे एक सफ़ेद रंग के कपड़े में बांध दीजिएगा और बांधने के बाद या तो आप बहते हुए जल में इसे अगले दिन प्रवाहित कर दीजिएगा या फिर किसी पेड़ के नीचे रखकर छोड़ आइएगा। एक और चीज़ बताती हूँ, जिन्हें संतान प्राप्ति नहीं होती या जिन्हें संतान प्राप्ति में बार बार दिक्कत आ रही है, मिसकैरेजेस हो रहे हैं, या आपको डॉक्टर कहता है कि आपको फिजिकली कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपको संतान प्राप्त नहीं हो सकती, उन लोगों को भी इस दिन गाय के कंडे का एक प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। आपको इसी तरह गाय का कंडा जला लेना है, उसके ऊपर एक चम्मच शुद्ध देसी घी डाल देना है, उसके ऊपर दो लौंग डालनी है और उस धुरी को आपको नीचे से ऊपर की तरफ अपने शरीर में प्रवेश करने देना है। स्त्रियां ये कार्य ज़रूर करें। अगर आप किसी कुर्सी पर बैठी हैं तो आपको उसको नीचे रख लेना है और उस धुरी को ऊपर आते हुए अनुभव करना है। खड़े होकर करेंगी तो और ज़्यादा लाभ होगा। ज़रूर करिए ये कार्य, इससे आपके जीवन में कुछ भी परिवर्तन आए मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने सारथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊँगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।